पूजा करने से किस प्रकार से पूजा करनी चाहिए और पूजा करने से क्या-क्या लाभ मिलते हैं क्या-क्या आपको फाइदे हो सकते हैं जी हाँ दोस्तों बहुत ही महत्वपुन दिन है और मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखें तैकि आप सारे लाभ उठा पाएं और सारे फाइदे आपको मिल जाएं दोस्तों निर्जला एकादशी जैसे हमने पता है 13 जून 2019 को निर्जला एकादशी है और इस दिन विश्णु भगवान की पूजा की जाती है बहुत ही महत्वपन होती ही विश्णु भगवान की पूजा करने से जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों विश्णु भगवान की पूजा की स्प्रकार की जाती है तो इससे आपको काफी फाइदा मिलता है दोस्तों निर्जला एकादशी पर तुलसी का भी बहुत ज़्यादा मैधव है जी हाँ दोस्तों तुलसी का बहुत ही जादा मैतवा है निर्जला एकादशी के दिन और दोस्तों निर्जला एकादशी के दिन शाम को तुलसी के सामने अगर गाय की गी का दीपक जलाएं और ओम भगवते वासुदेवाय नमा का जाप करते हुए ग्यारा बार अगर परिक्रमा कर लेते हैं दोस्तों तो इससे गर में सुक शान्ती हमेशा बनी रहती है तदा गर में किसी भी प्रकार का कोई संकट नहीं आता है निर्जला एकादशी पर दोस्तों भगवान विष्णू के मंदिर में एक नारेल और थोड़े से बदाम चड़ाएं इस उपाई को करने से जीवन में आर्थिक समस्या कभी नहीं होती है ज़ता आपके अगर काम में कोई भी वाधा आ रही है तो वो जरूर समाप्त हो निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णू को नारेल और बादाम चड़ाने से आपको आर्थिक समस्या खतम हो जाएगी दोस्तों निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णू को अगर पीले पुष्प चड़ाए जाए और पीले वस्तर धारन किये जाए तो अपने मनवांचित फलों की भी प्राप्ती होती है आपकी जो मनो कामना हैं आप उसको भी पूरा कर सकते हैं बड़े ही आसानी से निर्जला एकादशी पर दोस्तों बगवान विश्नु को खीर में तुलसी के पत्य डाल कर अगर बोग चड़ाएं तो इससे भी घर में शांती मिलती है जी हाँ दोस्तों घर में शांती बनाने के लिए तुलसी के पौधे की पूजा बहुत ही ज़ादा जरूरी है आप तुलसी पोदे की पत्यों को खीर में डाल कर बहुँ चड़ाएं, तुलसी को गाय का दीपक लगाएं, तुलसी की परिक्रमा करें, ये सभी करने से आपको गर में जरूरों शांती बनी रहती है निर्जला एकादशी के दिन दोस्तों पीले रंग के कपड़े, पीले रंग का अनाज, पीले रंग के फूल, पीले रंग की ही चीजें विश्णु भगवान को अर्पित की जाती है, तता वो ही चीजें गरिवों में दान भी की जाती है निर्जराय cabbage के दिन दोस्तों भगवान विश्णू का पूजर करते समय martial कोछ पैसे हूज रखने so आपके पास सिखे होय है आप सिख़््या रख दीजिए और पूजर के अप उन सिख्कों को आप अपने सिख्कों के अचिरवात समझ के आप अपने पर्स में रखिए इससे आपके पर्स में कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी और आपका पर्स हमेशा बराबरा रहेगा दोस्तों आपको आर्थिक तंगी कभी भी इससे नहीं होगी भगवान विश्णु का अगर दोस्तों हम जाप करें और अम भगवत्य मन से जाप करना चाहिए एकादशी के दिन दोस्तों अगर पीपल की वरक्ष पर भी जल चड़ाएं तो भी काफी हमें फाइदा होता है इससे हमारे अगर कोई उधार हमने लिया है किसी से कर्ज ले रखा है तो वो कर्ज इसमें समाप्त जरूर हो जाता है एकादशी के दिन दोस्तों अगर हम आयमले के रस्कों ग्रहन करते हैं तो पुण्य की प्राइप्त होती है जी हाँ आयरे दोस्तों मंदिरों में पानी से दान करना चाहिए. इससे भी काफी फाइदा होता है. और हर दोस्तों, हमारे गर के छटो पर भी पक्षियों के लिए जलपातर रखने चाहिए. इससे भी हमें काफी लाभ मिलता है. इकाधशी की दिन रातरे में दोस्तों भगवान विश्णू के सामने नो बत्तियों का दीपक आप जरूर जलाएं नो बत्तियों का दीपक जलाने से और रात बर अगर वो दीपक चलता रहे तो इससे आपके गर में लक्षमी का वास होता है आपके गर में लक्षमी आती है लक्षमी बहुत प्रसन होती है इससे तो कितने नो बत्तियों का दीपग जलाने से इस इकादशी को दोस्तों बीम से निकादशी भी कहते हैं और इस दिन वायू पुत्र बीम की पूजा करने से भी काफी लाव होते हैं दोस्तों एकादशी के दिन सुबह सुबह भगवान विष्णु की पूजा करने से पहले और पूजा करने के बाद पूजा करने से पहले आप भगवान विष्णु को दूद और केसर का भोग लगाएं तो पूजा करने के बाद आप अपने को भी केसर का तीलक लगाएं तो उसे भी आपको काफी फाइदा होगा और दोस्तों भगवान सुबह सुबह कादेशी के दिन अगर आप पूजा करने के बाद श्रीमत भगवत गीता का पाठ करते हैं तो आपको काफी फाइदा होता है और आपके साथी मनोकामनाएं पूरी करते हैं तो दोस्तों आपको पूरी होने की संभावनाय रहती है दोस्तों अगर आपकी घर पे शंक भी है तो दक्षिना वर्थ शंक की आप पूजा करें अगर एकादशी के दिन तो दोस्तों आपको लक्षमी जी की प्राप्ति होती है लक्षमी जी प्रसंद होते हैं और आपकी घर में खुशियां आती है जी हां दोस्तों इसके अलावा दोस्तों एकाद श्रीदीन एक साथ अगर आप हल्दी की कोडियां बना दें और उन कोडियों को पीले कपड़े में लपेट कर अब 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 पूजा के बाद उनको अपने गर की अलमारी में रखें तो उससे आपको काफी लाव होता है उस सकते हैं और आपकी आर्थिक तंगी समापत हो सकती है इसके अलबा कोई भी आपको परेशानी है कोई भी रोग अगर आपको हो रहा है तो वह भी आपके खतम हो जाएंगे काद शिक्या व्रत दोस्तों जितने मन से आप करेंगे उतना ही आपको लाब मिलेगा जितना मुश सब्सक्राइब करिए शेर करिए और दूसरों तक भी जानगरी को पहुंचाएं जिससे वह भी इसका लाब ले पाएं धन्यवाद